गुयाना के राश्पती, डॉक्टर महमबादी रिफान अधिली जी, शुरिनाम के राश्पती, श्री चंद्री का प्रशाद संतोगी जी, मद्य प्रदेश के राजपाल, श्री मंगुबाय पतेल, मुख्य मंत्री श्री विरासी चववान, विदेश मंत्री श्री याईस जय संकर जी, मंत्री मंडल के अन्य सहयोगी गाण, और प्रवाशी भारती दिवस सम्मेलन में विश्व भर्चे पधारे मेरे प्रिय भाईयों और बहनों। आप सभी को 2023 की मंगल कामना है, करीब चार वर्सों के बाद प्रवाशी भारतीय दिवस सम्मेलन एक बार फिर अपने मुल स्वरूप में अपनी पूरी भव्यता के साथ हो रहा है, अपनों से आमने सामने की मुलाकात का, आमने साने की बात का अपना अलग ही आनंद भी होता है और उसका महत्पर भी होता है। मैं आप सभी का 130 करोड भारत वासियों के और से अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। बाई और बहनों, यहां उपस्तित प्रतेक प्रवासी भारतिय अपने अपने खेत्रों में और साधरन उपलब्धियों के साथ अपने देश की माटी को नमन करने आया है। और यह प्रवासी भारतिय सम्मेलन मद्यपरदेश की उस धर्ती पर हो रहा है। जिसे देश का रदयक्षेत्र कहा जाता है। MP में मा नर्दा का जल, यहां के जंगल, आदिवासी परंपरा, यहां का अध्यात्मा, ऐसा कितना कुछ है जो आपकी इसी आत्रा को अविश्मन ये बनाएगा। अभी हाली में पास ही उज्जेन में भगवान महाकाल के महालोग का भी भव्य और दिव्य विस्तार हुआ है। मैं आशा करता हूँ, आप सब वहाँ जाकर भगवान महाकाल का अशिरवाद भी लेंगे और अध्वूत अनुभों का हिस्सा भी बनेंगे। साथियों, वैसे हम सभी अभी जिस शहर में हैं, वो भी अपने आप में अध्वूत है। लोग कहते हैं कि इंदोर एक शहर है, लेकिन मैं कहता हूँ, इंदोर एक दौर है। ये वो दौर है जो समय से आगे चलता है, फिर भी विरासत को समेटे रहता है। इंदोर ने स्वत्तता के ख्षेत्र में देश में एक अलग पहचान सापित की है। खाने पिने के लिए अपन इंदोर, अपन का हिंदोर, अपन का इंदोर देश ही नहीं, पुरी दुनिया में लाजवाब है। इंदोरी नमकिन का स्वाद यहां के लोकों के है। यहां पर जो पोहे का पैशन है, साबू दाने की खिचडी, कचोरी, समोसे, सिकंजी, जिसने भी इसे देखा, उसके मुह का पानी नहीं रुका। और जिसने इने चखा, उसने कहीं और मुढ कर नहीं देखा। इसी तरह 56 दुकान तो प्रसिद है ही, सराफा भी महतुपू है। यही बज़ है कि कुछ लोग इंदोर को स्वच्चता के साथ साथ स्वाद की राजधानी भी कहते हैं। मुझे भी स्वास है, यहां के अनुखव आप खुद भी नहीं भूलेंगे और वापस जाकर दूसरों को यहां के बारे में बताना भी नहीं भूलेंगे। बज़ेश्पेश्टैगे। यहां कि बज़ेश्ट विम्हादी धिवस इसे जानी बेच वीजूरेश्टेश्टैगे। 75 यहां कि बीजाची नहीं अन्थैन्थ यहां आप इस्वीमांट एंदिश्टैगे। हैं एडिज़ अजिजेट लिए उपीजूर है अध मिन और इजेट जर इन प्रव़न ुच एर इंट लॉ के लोरीज आर इंट विर बंट अजय आए तू इंटर जे अधित अमम्रिट काल अडिज थे निजय सी काल अन्य। जर्नी, India's unique global vision and its important role in the global order will be strengthened by you people. साथ्यों हमारे यहां कहा जाता है, स्वदेशो भुवन त्रयम, अर्थात हमारे लिए पुरा समसार ही हमारा स्वदेश है, मनुष्य मात्र ही हमारा बंदू बांदव है, इसी वैचारिक बुनियाद पर हमारे पुर्वजों ने भारत के सांस्कृतिक विस्तार को आकार दिया भा, हम दुनिया के अलग-अलग कौनों मगे, हमने सब्विताओं के समाघं के अनियंत संभावनाओं को समझा, हमने सद्यों पहले वैचिव व्यापार के असाधान परंपरा शुरू की थी, हम असीम लगने वाले समंदरों के पार गए, अलग-अलग देशों, अलग-अलग सब्विताओं के बीच, व्यावसाई समंद कैसे साजी, समुरुधी के रास्ते खोड़ सकते हैं, भारत्यों और भारतियों ने करके दिखाया, आज, अपने करोडों प्रवासी भारतियों को, जब हम ग्लोबल मैप पर देखते हैं, तो कई तस्वीरें एक साथ उभरती हैं, दुनिया के इतने अलग-अलग देशों में, जब भारत के लोग एक कॉमन फैक्टर की तरह दिखते हैं, तो वसुधय कुटुम कम की निभावना उसके शाक्षा दर्शन होते हैं, दुनिया के किसी एक देश में, जब भारत के अलग-अलग प्रांतों, अलग-अलग छेत्रों के लोग मिलते हैं, एक भारत त्रेश्ट भारत का सुखद एहसास भी होता है, दुनिया के अलग-अलग देशों में, जब सबसे शांत्य प्रिय लोक्तांत्रिक और अनुशासित नागरिकों की चर्चा होती हैं, तो मदरब डेमुक्रसी होने का भारतिय गवरव अनेक गुना बढ़ जाता है, और जब हमारे इन प्रवासी भारतियों की योगदान का विश्व आकलन करता है, तो उसे ससक्त और समर्थ भारत इसकी आवाज सुनाई देती है, इसलिए ही तो मैं आप सभी को, सभी प्रवासी भारतियों को विदेशी धर्ती पर भारत का राष्ट दूत ब्रेंड एंबेसेडर कहता हूँ, सरकारी व्यवस्ता में राष्ट दूत होते है, भारत की महान विरेस्ट में आप राष्ट दूत होते हैं। प्रेंस, यह रोल अजिए ब्रेंड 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 दूत हैं। राष्ट वारा, यह रूवटू है। धने केनं विर्या, यह रूवट फ्योंत व्योव्टिवेड,ujęँ रब्रेंड ब्रेंड निस्त्रमुस हैं। आपकुंड, आपकूंड, आपकूंड आपकूंधे अन्यक्तूणि त्रीजाओ सुट्रीज़ क dzi उन्यटरी उन्यक्तों इंचियर आंकियो प्रींटांने प्रीजिते लूल्जि़िः नियर्गें आपकूंड आपकूंड्लिक्नलिक्स. with you while returning. You also have another important role to play in these rapidly changing times. You are the people who will address the world's desire to know more about India. Today, the whole world is waiting and watching India keenly with great interest and curiosity. It is important to understand why I am saying this. Sathiyo, Pichle kuch varsho me Bharat ne vikas ki jho gati prapt ki hai jho uplabdiyan haasil ki hai wo asadharan hai, abhudpurwa hai. जब भारत कोवीट महमारी के बीच कुछ महिनों में ही स्वदेशी वैक्सिन बना लेता है, जब भारत अपने नागरिकों को 220 करोड से ज़्यादा वैक्सिन डोज मुप्त लगाने का रेकोर्ड बनाता है, जब वैश्वीक अस्तिर्ता के बीच भी भारत विश्व की उभरती अर्थिववस्ता बनता है, जब भारत विश्व की बड़ी एकोनोमी से कॉम्पीट करता है, top 5 एकोनोमी में शामिल होता है, जब भारत दुनिया का तीस राथ सबसे बड़ा स्टाट अप एकोसिस्टेम बनता है, जब mobile manufacturing जैसे ख्षेत्रों में, electronic manufacturing जैसे ख्षेत्रे में make-in इंडिया का डंग पसता है, जब भारत अपने दम पर, टेजस फाइटर फ्लेंज, एरकाप्ट केरियर, आइनेस विक्राम और अरिहंत जैसी नुकलियर सब्मरीन बनाता है तो स्वाभाविक है दुनिया और दुनिया के लोगों में कुरियोसिटी होती है कि भारत क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है लोग जानना चाहते हैं कि भारत की स्पीड क्या है, स्केल क्या है, भारत का फ्यूचर क्या है इसी तरह जब कैस्टलेस एकोनमी की बात होती है, फिंटक की चर्चा होती है तो दुनिया ये देखकर हरात में है, कि विश्व के 40% रियल टाइम डिजिटल ट्रांजिक्शन भारत में होते हैं जो स्पेस के फ्यूचर की बात होती है, तो भारत की चर्चा स्पेस टेक्नोलोजी के मोस्ट एडवांस देशों में होती है भारत एक बार में सो सो सेटलाइट लॉंच करने का रिकॉर्ड बना रहा है सौफ़एर और डिजिटल टेकनोलोजी के खेतर में हमारी ताकत दुनिया देख रही है आप पेसे बहुत से लोग भी इसका बहुत बड़ा जरिया है भारत का ये बढ़ता हुआ सामर्थ भारत का ये तमखम भारत की जुड़ों से जुड़े हर व्यक्ति का स्षीना चौड़ा कर देता है वैश्विक मंजपर आज भारत की आवाज भारत का संदेश भारत की कही बात एक अलग ही माइने रखती है भारत की ये बढ़ती है ताकत आने वाले दिनों में और जादा बढ़ने वाली है और इसलिए भारत के प्रती जिग्यासा भारत के प्रती क्रियोसिटी भी और बढ़ेगी और इसलिए विदेश में रहने वाले भारतिय मूल्के लोगों की प्रवासी भारतियों की जिम्मेदारी भी बहुत बढ़ जाती है आपके पास आज भारत के बारे में जितनी व्यापक जानकारी होगी उतना ही आप दूसरों को भारत के बढ़ते सामर्थे के बारे में बता पाएंगे और तथ्यों के आधार पर बता पाएंगे मेरा आग्रह है कि आपके पास cultural और spiritual जानकारी के साथ साथ भारत की प्रगती की updated information होनी चाहिए साथियों आप सबको ये भी पता है इस वर्ष भारत दुनिया के G20 समुह की अत्यक्षता भी कर रहा है भारत इस जिम्मेदारी को एक बड़े आउसर के रुप में देख रहा है हमारे लिए ये दुनिया को भारत के बारे में बताने का आउसर है ये दुनिया के लिए भारत के अनुभावों से सीखने का पुराने अनुभावों से सस्टेनेबल फ्यूचर की दिशात ताय करने का अफसर है हमें G20 केवल एक डिप्लोमेटिक इवेंट नहीं बलकि जन भागीदारे का एक अइतिहासिक आवेजन बना रहा है इस दोरान विश्व के विभिन देश भारत के जन जन के मन में अतित्री देवो भव की भावना का दर्शन करेंगे आप भी अपने देश से आ रहे प्रतिनीजियों से मिलकर उन्हें भारत के बारे में बता सकते हैं इससे उन्हें भारत पहुंचने से पहले ही अपनत्व और स्वागत का एहसास होगा साथियों और मैं तो यह भी कहूंगा कि जब G20 समीट में क्योंकि कोई 200 मिटिंग होने वाली है जी ट्वेंटी समूंके 200 डेलीकेशन यहां आने वाले हिंदुस्तान के अलग लग शहरों में जाने वाले वापिस जाने के बाद वहां पर रहने वाले प्रवासी भारतियों उनको बुलाएं भारत में गए थी तो कैसा रहा उनके अनुभव सुने मैं समझता हूं कि उनके साथ हमारे बंधन को और मजबूत करने के लिए आउसर बन जाएगा साथियों आज भारत के पास नकेवल दुनिया के नौले सेंटर बनने का बलकि स्कील केपिटल बनने का सामर्थ भी है आज भारत के पास सक्षम युवाओं के बड़ी तादाद है हमारे युवाओं के पास स्कील भी है बेल्यूज भी है और काम करने के लिए जरूरी जजबा और इमानदारी भी है भारत की ये स्कील केपिटल दुनिया के विकास का एंजिन बन सकती है भारत में उपस्ति दिवाओं के साथ ही भारत की प्रात्विक्ता वो प्रवासी हुआ भी है जो भारत से जुड़े है हमारे नेक्ट जनरेशन युवा जो विदेश पे जन में है वही पले बड़े हैं हम उने भी अपने भारत को जानने समझने के लिए कई अउसर दे रहे हैं नेक्ट जनरेशन प्रवासी वाओं में भी भारत को लेकर उच्छा बढ़ता चला जा रहा है वो अपने माता पिता के देश के बारे में जानना चाहते हैं अपनी जड़ों से जुड़ना चाहते हैं यह हम सब की जिम्मेदारी हैं कि हम युवाओं को नवक्यवल देश के बारे में गहराई से बताएं बलकि उन्हें भारत दिखाएं भी पारंपारिक बोथ और आधुनिक नजर के साथ ये युवां फ्यूचर वर्ल को भारत के मारे में कहीं ज्यादा प्रभावी डंग से बता पाएंगे जितनी युवां में जिग्यासा बढ़ेगी उतना ही भारत से जुड़ा परियतन बढ़ेगा भारत से जुड़ी रिसर्च बढ़ेगी भारत का गवरो बढ़ेगा ये युवां भारत के विभिन परवों के दोरां प्रसित्य मेलों के दोरां आ सकते हैं या फिर बुद्ध सरकीर, रामा एंड सरकीर का लाप उठा सकते हैं वो आजादी के अमरत महोसों के तहद होरे कारकमों में भी जुड़ सकते हैं चाहिएं मेरा एक और सुझावा है कई देशों में भारत से प्रवासी कई सद्यों से जाकर बसे हैं है भारतिये प्रवासियों ने वहां के राश्ट के निर्माण में अपने असाधरन योगदान दिये हैं हमें इनकी life उनके struggles और उनके achievements को document करना चाहिए हमारे कई भुजुर्गों के पास उस जमाने की कई memories होगी मेरा आगर है कि university के माध्यम से हर देश में हमारे diaspora के history पर audio, video या लिखी documentation के प्रयास किये जाए साथियों कोई भी राष्ट उसमें निष्ठा रखने वाले हर व्यक्ति के दिल में चिवीत रहता है यहां भारत से कोई व्यक्ति जब विदेश जाता है और उसे वहां एक भी भारतिय मुल्का व्यक्ति तो यह व्यक्ति मिल जाता है तो उसे लगता है कि उसे पूरा भारत मि कि यानि आप जहां रहते हैं भारत को अपने साथ रखते हैं कि भीते आठ वर्षों में कि देश ने अपने डाइस्फोरा को ताकत देने के लिए हर संभव प्रयास किया है कि आज भारत का ये कमिट्मेंट है कि आप दुनिया में कहीं भी रहेंगे देश आपके हितों और अपेख्षाओं के लिए आपके साथ रहेगा कि मैं गयाना के राश्पती जी और सुरी नाम के राश्पती जी का भी रुदेश से अभार व्यक्ते करता हूं भिनंदन करता हूं कि इस महत्वपून समारों के लिए उन्होंने समय निकाला और उन्होंने जितनी बातें आज हमारे सामने रखी हैं वे वाकई बहुत उप्योगी है और मैं उनको विश्वान दिलाता हूं कि जिन सुझावों को उन्होंने रखा है उस पर भारत जरूर खरा उतरेगा मैं गया ना जी के राजपती जी का भी बहुत आभारी हूं कि उन्होंने आज काफी पुरानी यादें साजा की क्योंकि जब मैं गया ना गया तो मैं कुछ भी नहीं था मुखमंद्र भी नहीं था और तब का नाता उन्होंने याद करके निकाला में उनका बहुत-पहुत आभारी हूँ, मैं फिर एक बार, आप सभी प्रवासि भारती दिवस के लिए, ये समारों में आए, बीच के गैप के बार मिलने का मोका मिला है, मेरी तरफ से आपको अनेक अनेक शुब कामनाएं हैं, बहुत लोगों से मिलना होगा, बहुत लोग चीज़े जानने को मिलेगी, जिससे लेकर के, उस मुर्तियों को लेकर के, फिर अपने कारक्षेतर में लोटेंगे, अपने रिस्पेक्टिव कंट्री में जाएंगे, मुझ बहुत बहुत शुब कामनाएं, धन्यवाद.